पिछले महीने में कई बजट फ्रेंडली गाड़ियां लॉन्च हुईं, जिसकी वजह से सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ियों की लिस्ट में नई एंट्रीज आई हैं। इस Video में आप मई महीने की टॉप 10 सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ियों के बारे में जानेंगे। तो आइए बिना देरी किए Video को शुरू करते हैं। दसवीं पोजीशन पर है मारुति की फ्रॉक्स, जिसकी 12,681 यूनिट्स बिकी हैं। फ्रॉक्स की शोरूम कीमत सात दशमलव पाँच एक लाख रुपए से शुरू होती है और तेरह रुपए तीन पैसे लाख तक जाती है। नौवीं पोजीशन पर है मारुति की बलेनो, जिसकी 12,842 यूनिट्स बिकी हैं। बलेनो की शोरूम कीमत छह दशमलव छह सात लाख रुपए से शुरू होती है और नौ दशमलव आठ आठ लाख रुपए तक जाती है। आठवीं पोजीशन पर है महिंद्रा की स्कॉर्पियो, जिसकी 13,717 यूनिट्स बिकी हैं। स्कॉर्पियो की शोरूम कीमत तेरह दशमलव शून्य सात लाख रुपए से शुरू होती है और चौबीस रुपए चौवन पैसे लाख तक जाती है। सातवीं पोजीशन पर है मारुति की अर्टिगा, जिसकी 13,893 यूनिट्स बिकी हैं। अर्टिगा की शोरूम कीमत आठ पॉइंट उनासी लाख से शुरू होती है और तेरह दशमलव शून्य तीन लाख रुपए तक जाती है। छहवीं पोजीशन पर है मारुति की ब्रेजा, जिसकी 14,186 यूनिट्स बिकी हैं। ब्रेजा की शोरूम कीमत आठ दशमलव तीन चार लाख रुपए से शुरू होती है और चौदह दशमलव एक चार लाख रुपए तक जाती है। पांचवी पोजीशन पर है मारुति की वैगन are, जिसकी 14,492 यूनिट्स बिकी हैं। वैगनार की शोरूम कीमत पाँच दशमलव पाँच चार लाख रुपए से शुरू होती है और आठ दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए तक जाती है। चारवीं पोजीशन पर है Hyundai की क्रेटा, जिसकी 14,662 यूनिट्स बिकी हैं। क्रेटा की शोरूम कीमत 11 लाख रुपए से शुरू होती है और बीस दशमलव एक पाँच लाख रुपए तक जाती है। तीनवीं पोजीशन पर है मारुति की डिजायर, जिसकी 16,061 यूनिट्स बिकी हैं। डिजायर की शोरूम कीमत छह दशमलव पाँच छह लाख रुपए से शुरू होती है और नौ दशमलव चार नौ लाख रुपए तक जाती है। दोवीं पोजीशन पर है टाटा की पंच, जिसकी अठारह हजार नौ उनचास यूनिट्स बिकी हैं। पंच की शोरूम कीमत छह दशमलव एक तीन लाख रुपए से शुरू होती है और दस दशमलव दो शून्य लाख रुपए तक जाती है। एकवीं पोजीशन पर है मारुति की स्विफ्ट, जिसकी उन्नीस हजार तीन सौ नब्बे यूनिट्स बिकी हैं। स्विफ्ट की शोरूम कीमत छह दशमलव चार नौ लाख रुपए से शुरू होती है और नौ दशमलव छह चार लाख रुपए तक जाती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। धन्यवाद।